पूम गंग गणपते नमहा मेश राशी वालों आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे किस प्रकार मेश राशी वालों के लिए आठ सितंबर से 14 सितंबर याने कि सितंबर महा का दूसरा सप्ता रहेगा यहने कि मेश राशी वालों का सापता एक राशी पल वो भी दूसरे सब्धा का वीडियो में वही जाने में किनकिन चित्रों में आपको इस समय लाब मिलेगा किनकिन चित्रों में साफधानी रहने कि आपको अपर सकता है आपकी लव लाइफ, आपका करियर, विजिनिस, वैपार, स्वास्त, शिक्षा, नोक्री, आर्थ क्यूसिती, हर विशाप पर चर्चा करने वाले हैं और अंत में वीडियो के आपके लिए कुछ बहत्पपोन उपाई भी हैं जिन पाय को करने शेए, आपको लाब हमेले का इस सब्ता, तो वीडियो पूरा जरूर देखें आगे शुरू करें वीडियो को सबसे पहले तो लाइक करना, जैय श्रीक ने इस कमेंट स्वोक्स में जरूर लिखना और चैनल को सब्सक्राइब के लेना, यह पहले बारा है चैनल पर तकी समय समय पर इसी प्रकार का राशिपल आपको मिलता रही, तो चलिए बात करते हैं मेश राशीवालों का सापता है कि राशिपल, दूसरे सपता का, यानि कि 8 सितंबर से 14 सितंबर तका, तो मेश राशी की जीने के लिए हैं मतलब कि आपका जो आर्थिक पक्ष्व पहले से मजबूत रहने वाला है पिछले कुछ समय से जो भी चिंताई चल रही हैं उससे रहत आपको मिलेगी साथि साथ आप घर परिवार के लोगों की एर छोटी मोटी जरूरतों को पूरी करने में शक्षम रहेंगे और आपको आनंद भी आएगा और साथि साथ इस सब्ता आप किसी पुराने मित्र परिचित से भी मुलाकात कर सकते हैं जिससे आपको खुशी प्रतान होगी और साथि साथ आप इस समय अपने आपको तनाव मुक्त भी रखेंगे क्योंकि भाग्या उन्नती के सुवपसर बन रहे हैं इस समय और मेश राशी वालो यह वह भी समय होगा कि जब आपके पिछले समय से जो भी रुका हुआ कार रहे है या आटका हुआ कार रहे है तो वह भी पूरा होगा इस समय परन्तों कुछ समय ऐसा होगा जहां आपके उपर आपके विरोधी हावी होंगे परन्तों आपका आहित नहीं कर पाएंगे आप अपनी बुद्धी मता वे होस्यारी से अधिकतर काम निम्टाने में सक्षम रहने वाले और साथे साथ आपको यह भी बताना चाहेंगे जिन लोगों ने कहीं पैसा उधार दिया है या कहीं अटका हुआ पैसा है या कहीं पैसे को निविस किया है तो वे पैसा मिलने वाला है आपका कुछ प्रियास करें अल्प प्रियास से ही पैसा आपको मिलेगा ऐसा सुभ योग है इस समय और घर के बड़े बजरुगों के आसिरवाद वे किरपा से घर में खुशनमा वातावान रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय पाने में में पत्रशीर रहेंगे समय और बातें आपके लिए कुछ शावधनी के लिए भी हैं क्या अपनी भावनाओं पर कंट्रोल करें तो कि आपको भावनात्मक रूप से कोई बेवखूब बना सकता है किसी के भेकाने में ना हैं आप किसी को धन दे दिया या कहीं पैसे अनिवेश कर दिया या कोई काम सोच समझ कर ही करें अन्यता आप बहुती बड़ी मुशिबत में पड़ जाएंगे और वेर्थ के कारूरे में धन खर्च ना करें ऐसे योग हैं क्योंकि धन का तो आगमन दिक रहा है परन्तु धन खर्च का भी योग है तो आपको हिसाब से खर्च करना है नियंतर रखें और यदि भूमी या वाहन सम्मंदित रण लेने की सोच रहें तो किसी की सला अवश्य ले ले रण लेने से पहले और विर्द्यार्ति वरकी के लोग अपनी पढ़ाई पर ध्यान के इंदरित रखने के आवश्यक्ता है किसी भी प्रकार के शमय वर्थ ना करें क्योंकि समय आपके केरियर के लिए बहुत अच्छा है शमय का लाव उठाए बात अगर आपके लव लाइफ के अनिक प्रेम जीवन की करें तो परिवार एक माहुल बड़ा खुसनमा अनंद में रहेगा साथिसाथ प्रेम प्रशंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता ना करें परिवार में ऐसा भी समय हो सकता है किसी बात को लिखकर मतवेद या गलत फहमी किस्तिती रह सकती है तो आपको क्या करना है शावधान रहना है शावधान रहें कुछ ऐसा ना बोलें जो किसी को आहत लगे पती पतनी में यह लिक्यों अनमन है वे विदूर होगी और पुने रिस्तों में मदूरता आएगी प्रेम बड़ेगा आप अपने कारचित्र में काम के व्यस्त होने के बावजूद भी अपने बिजिनेश वैपार में अपने किसी कारण में व्यस्त होने के बावजूद भी घर पर उचित समय दे पाएंगे जिससे घर परिवार के लोग आपकी भावनाओं को समझेंगे और इस से उनकी नजरों में आपकी value और बढ़ जाएगी ये समझे बिजी के अपने वेस्ट होने के बावजूद भी घर परिवार के लोगों के लिए समय आप देंगे और यही समय देना आपके प्रेम संबंदों को बढ़ाएगा और यह वेवी समय होगा जब आप प्रेम प्रसंग में हैं इसे से प्रेम करते हैं यदि प्रेम का इजार करेंगी तो वे प्रेम संबंद विवा संबंदों में बदल जाएगा और उन प्रेम संबंदों को विवा के प्रती शुकूर्ती मिलेगी घर परिवार के लोगों की आपका विवावी संबभ है प्रेम संबंदों से सीधा विवा संबंदों पे भी बात आ जाएगी परन्तु अपने घर परिवार के लोगों से इस बात को शेर करें अपने प्रेम संबंदों के लिए तो समय बड़ा चाहें प्रेम संबंदों की दरश्टी से शमय का लाग उठाएं बात अगर आपके बिजनिस वैपार की करें सबसे पहले फिर बात करेंगे आपका केरियर फिर आपकी आर्चे किस्तिति नौकरी शिक्षा सबसे पहले बिजनिस वैपार क्या करें बिजनिस वैपार में इस समय आपको बहुत अधिक मेहनत करने की परिश्रम करने की आउसरता ह क्यों कि पिछले सब्ता आपके तरफ से कुछ लापरवाईं हुई हैं ऐसा नहीं कि वे लापरवाईं आप दोराएं और जिससे कि ये दूसरा सब्ता भी आपके लिए उतार चड़ा बाला रहें यदि लाप लेना है तो परिश्रम करें मेहनत करें और विजनिस वेपार को आगे बढ़ाने की भी आप कुछ योजनाय बनाएंगी जिसमें जारा तरफ आपको सपलता हैं मिलेगी और विजनिस वेपार से सम्द्धिती यात्राओं के योग हैं आपको यात्राइं करने जिसमें अधिकतरा उनलाब मिलेगा और जो लोग ने आप इंजिनिस वैपार शुरू करने की सोच रहे हैं उनके लिए समय बादा अनुकूल दिख रहा हैं परन्तों समझदारी बुद्धी मता और किसी की सला से ही करेंगे तो आपको लाब रहेगा बात अगर आपके करियर क सबसे पहले शिक्षा को लेकर शिक्षा में यदि जो लोग विदेश जाकर पढ़ाए करना चाहते हैं तो वैसे अपना पूर्ण होता दिख रहा है शाति साथ अमंचाय कॉलेज में आपको दाखिला मिलने के भी योग हैं प्रियासरत रहें को आपने उसके लिए परन्तो बुद्धी मता आप अपनी बुद्धी मता वैं विवेक से सभी परिशानियों का हली भी निकाल लेंगे वही बड़े सांति पॉन्टेंसे वैसे तो छोटी मोटी परिशानिया नोकरी में दिख रही हैं परन्तो बॉस और उच्छ अधिकारी जो आपके वरिष्ट से जल्द्धार। कि आपको प्रमूchan भी मिल सकता हैं और जो लोग नोकरी की तलास में उनका भी यह तब आपको नोकरी के इस तार चलाबाला हो सकता है परन्तो कुछ निश्वाशी वाले जात्र नोकरी पराप्धुन की पूरी उम्मीर है परन्तो तीसरे हपता में जो लो आर्थ किस्ति तो आपकी है अच्छी तोकि बिजनिस वैपार से भी अच्छे लाव के योग हैं रुकावा पैसा मिलने के भी योग हैं नौकरी के माध्यम से कुछ प्रमोशन के भी योग हैं नौकरी मिलने के भी तो आपको आर्थ किस्तिति के लोगे चिंता नहीं करनी अच अच्छा खानपान लखें सुपाच्य भोजन और तनाव मुक्त अपने आपको रखें स्वास्तरी अच्छा लेगा अब उपाई की बात करें तो मेश्राशी वालो इस सप्ता आपके लिए उपाई क्या है आपको ज्यादा नहीं एक उपाई करना है ओम गाउं गड़पते न लाब मिलेगा ओम गंड़पते न वहां मंत्र का 41 वाद 41 टाइंस डेली जाप करने लाब मिलेगा तो मैं इस राशी वालो अगले इसी प्रकार के राशी पल की वीडियो के साथ मिलते लाइक करना वीडियो को जो यह दिक कोई समस्या परिशानी हमें कमेंस करना उसका स्वल करने वाद जे श्री करेश